नमस्कार दोस्तों स्वागत है, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जोतिश ग्रंट गंगा में. दोस्तों, पीपल एक ऐसा पौधा है, जिसकी पूजा से बहुत ही चमतकारी और बहुत ही जल्दी लाब देखने को मिलता है. ऐसा भी देखा गया है कि कोई व्यक्ति बहुत समय से बीमार है. बहुत परिशान है और वो पीपल में जल अर्पित करते हैं, तो बहुत ही जल्दी उनको दवाईयों का लाब होता है और वह स्वस्थ हो जाते हैं. आप रोग से परिशान हैं. शारिरिक रूप से परिशान है, मानसिक रूप से आप बहुत अधिक परिशान हैं. तनाव में रहते हैं, चिंता में रहते हैं. कर्ज में डूबे हो किसी भी प्रकार की आपकी परेशानी हो यदि आप पीपल की पूजा करते हैं, पीपल में जल देते हैं, दीप दान करते हैं, परिक्रमा करते हैं, तो आपके जीवन की समस्थ समस्याएं बहुत ही जल्दी दूर होती है भगवान श्री हरी विष्णु का साकक्षात नारायन का ही स्वरूप माना गया है इस व्रिक्ष को और भगवान श्री कृष्ण ने स्वयंगीता में यह बात कही भी है कि व्रिक्षों में मैं पीपल हूँ तो जब हम भगवान श्री हरी विष्णों की पूजा करते हैं या फिर हम पीपल व्रिक्ष की पूजा करते हैं तो बहुत ही जल्दी हमें लाभ प्रा निवास करती है, तो जब हम पीपल की पूजा करते हैं, बहुत ही जल्दी चमतकारी रूप से लाप प्राप्थ होता है। निवेदन करते हैं, आज की वीडियो में हम आप से बात करने वाले हैं। यह उपाय करना है, और यदि आप शनिवार के दिन ये उपाय करते हैं, तो मात्र एक शनिवार इस उपाय को करने से आपकी समस्त कामना पूल्न हो जाती है। किसी भी कामना से आप ये उपाय करेंगे, आपकी वो कामना जरूर पूल्न ही होगी, यदि आप धन के लिए बहुत अधिक परेशान हैं। आर्थिक रूप से आप बहुत अधिक परेशान हैं। कर्ज में घिरे हो, व्यापार में आपके लगातार घाटा होता जा रहा है, आपके उपर लोन या कर्ज लगातार चड़ता जा रहा है। नौकरी मिलने में परिशानी आ रही हो. अच्छी नौकरी पाना चाहते हैं. तब भी आप इस उपाय को कर सकते हैं. घर में बहुत अधिक कालय कलेश रहता है. खर्च अधिक हैं और धन का आगमन बहुत कम है. तब भी आप इस उपाय को करें. जल्दी ही लाब होगा और कई बार ऐसा होता है कि आपके पास धन तो बहुत आता है. लेकिन वो धन बेवजाह के खर्चे में निकल जाता है. या तो बीमारियों में या फिर आप ब्यास भर देते हैं या लड़ाई जगडे कोट कचहरी के चक्कर में आपके धन का खर्च हो रहा है. धन का सदुप्योग नहीं कर पाते हैं और जब भी आपको धन की आवश्यक्ता होती है आपको कर्ज लेना पड़ता है. जदी आप इस परेशानी से परेशान हैं. मतलब धन के किसी भी प्रकार की परेशानी से आप परेशान हो. घर में कलय कलेश से परेशान हो तो इस उपाय को करें. जल्दी ही आपको लाब होगा मा लक्षमी की अपार कृपा प्राप्थ हो जाती है. इस उपाय को करने से धन संचय भी होगा. धन आगमन भी होगा. व्यापार में भी आ आपको लाब होगा और नौकरी की समस्याएं दूर होंगी। बहुत ही अचुक उपाय है। आजमाया हुआ उपाय है। यदि आप विश्वास से करेंगे आपको लाब बहुत ही जल्दी प्राप्थ होगा। और मात्र एक शनिवार यह उपाय करना है। बस मन में विश्वास रख करके करें। आपका कोई भी काम हो जरूर बनेगा, करना क्या है। शनिवार के दिन शाम के समय सूर्यास्त के बाद आपको करना है। शनिवार की शाम को आप किसी भी पुराने पीपल व्रिक्ष के सामने जाएं। पीपल वरिक्ष मतलब कोई पीपल का नया पोधा नहीं होना चाहिए, जैसे कि जितना पूजित होता है, उतना अधिक हमें उससे लाब प्राप्त होता है, जैसे कि पीपल वरिक्ष ऐसा चाहिए जिसकी पूजा निरंतर होती हो, जिस पर लोग पूजा करते हैं, ऐसे पीपल जैसे एक लाल रुमाल भी चलेगा जो भी आपके पास उपलब्ध हो ले लीजिए. लाल कलावा चाहिए जो हम हाथ में बांधते हैं. मौली जो पूजा के समय हाथ में बांधा जाता है, उसे कलावा कहते हैं. वो आपको चाहिए तो थोड़ा सा ज्यादा ले लीजिए, उसका प्रयोग आपको वहाँ पर करना पड़ेगा. इसके अलावा आपको चाहिए एक आटे का दीपक, आप गाय का घी ले कर जाएं और उससे प्रजवलित करें या फिर दिल का दिल होना चाहिए. सरसों के तेल से आज हम प्रजवलित नहीं करेंगे क्योंकि हम यह प्रयोग जो कर रहे हैं, धन दायक प्रयोग कर रहे हैं. मनो कामना पूर्ण करने के लिए यह प्रयोग किया जा रहा है. आटे का दीपक जैसा कि आप सभी जानते हैं. मनो कामना पूर्ती के लिए बहुत ही अचुक उपा पीपल वरिक्ष के नीचे कभी भी देर रात में नहीं जाना चाहिए, तो आठ बजे से पहले पहले आपको यह उपाय कर लेना है. इसके लिए आप समय पर पीपल वरिक्ष के नीचे पहुँच जाएं. अब करना क्या है? सर्वप्रथम जब आप पीपल के नीचे जाएंगे तो आप पीपल देवता को पीपल व्रिच को प्रणाम कीजिए उसके बाद सभी देवी देवताओं को प्रणाम कीजिए भगवान श्री हरी विश्नु को प्रणाम कीजिए, नमस्कार कीजिए सभी जो हमारी पित्री पूर्वज होते हैं उन सब को हरिदय से नमस्कार कीजिए और इसके साथ ही आपको हनुमान जी को नमस्कार करना है शनिदेव को नमस्कार करना है शनिवार का दिन है तो शनी देव को जरूर नमस्कार करें और इसके साथ ही हनुमान जी की भी आपको आराधना करनी है आटे का दीपक जो आप लेकर गए है पीपल व्रिक्ष के नीचे मतलब पीपल की जड़ के पास चला दीजिए उसके बाद आप एक बार हनुमान चालिसा का पाठ कर लीजिए हनुमान जी का ध्यान करके मन में हनुमान जी को स्मरण करते हुए एक बार हनुमान चालिसा का पाठ कीजिए और जब आपका पाठ पूरा हो जाता है तब आपको पीपल का जो व्रिक्ष है उसमें एक पत्ता देखना है एक बड़ा पत्ता लगा हुआ ही पत्ता होना चाहिए पीपल का पत्ता को तोरना नहीं है, वरिक्ष में ही लगा रहे वो पत्ता और उसी पत्ता में आप जो रोली लेकर गए है आप इसे थोड़ा सा जल लेकर आप उसे गिला कर लीजिए और उसके बाद आपकी मनोकामना उस पीपल पत्ते पर अपनी अनामिका उंगली से लिखनी है रोली में थोड़ा सा जल मिलाकर उसके बाद अपनी अनामिका उंगली से आपकी जो भी मनोकामना है, जो भी आपकी इच्छा है, जो भी परेशानी है, आपकी आप उस पर लिख दीजिए जैसे आपको व्यापार में व्रिध्धी चाहिए या व्यापार में लाब चाहिए तो यह लिख सकते हैं नौकरी की परेशानी है तो आप नौकरी लिख दीजिये और यदि आपको धन की परेशानी है कर्स की परेशानी है जिस भी परेशानी से आप मुक्ती पाना चाहते हैं उस परेशानी को आपको उस पत्ते पर लिखना है इसलिए थोड़ा सा बड़ा पत्ता हो इस तरह से आपको पत्ता चुनना है पत्ता तोरना नहीं है ये आपको धयान रखना है जब आप अपनी मनोकामना लिख देते हैं, उसके बाद उसी पत्टे वाली डाली के आपको साथ बार जो आप कलावा लेकर गए हैं, वो बांध देना है कलावा को साथ बार बांध दीजिए और बहुत धीला बांधी ताकि पत्ता तूटेना बहुत आराम से उसको बांध दीजिए उसके बाद जो बचा हुआ कलावा है उसे आप अपने दाहिने हाथ में बांध लीजिए साथ बार लपेट लीजिए, यदि थोड़ा सा ही कलावा हो तो उतना भी बांध सकते हैं लेकिन यदि आपके पास अधिक कलावा बचा हुआ है तब साथ बार अपने हाथ में भी घुमा कर बांध लीजिए उसके बाद आपको पीपल व्रिक्ष की चाया में ही बैठकर एक मंत्र का जाप करना है बहुत ही चमतकारी मंत्र है अचुक मंत्र है, नोट कर लीजिए आप इस मंत्र को नोट कर लीजिए ओम हीन वट सवा इस मंत्र का जाप आपको पीपल व्रिक्ष की चाया में करना है पीपल व्रिक्ष की चाया में बैठ कर जपा गया कोई भी मंत्र बहुत ही जल्दी सिद्ध हो जाता है और बहुत ही जल्दी आपकी कामना को पूर्ण कर देता है आप चाहे हनुमान चालिसा का पाठ करें, सुन्दरकांड का पाठ करें या फिर वही भी पाठ, कोई भी मंत्र, यदि आपको करना हो तो यदि आप पीपल व्रिक्ष की चाया में बैठ कर करते हैं, तो बहुत ही जल्दी आपके मन की कामना पूर्ण हो जाती है पीपल व्रिक्ष के नीचे बैठ कर चाया में बैठ कर यदि हम अपने मन की कोई बात कहते हैं, कोई परिशानी कहते हैं, तो उसका निवारन बहुत जल्दी हो जाता है, इसलिए आपको जो जब करना है, वो पीपल व्रिक्ष की चाया में ही करना है यदि आप माला ले कर जाते हैं, तो रुदराक्ष की माला ले जाए, माला पर नहीं करना चाहते हैं, तो आप ऐसे ही जैसे की आधा घंटा या 45 मिनट जितना भी आपके पास समय हो अधिक अधिक संख्या में इस मंत्र का जब कर लीजिए यदि आपके पास माला नहीं है, और यदि आपके पास माला है, तो 108 मनकों की माला रुदराक्ष की ले कर जाए और 3 माला इस मंत्र का जब कर लीजिए इस प्रकार से आपको जाब करना है, जब आपका जब पूरा हो जाता है, तब पीपल व्रिक्ष को प्रणाम करें, सभी देवी देवताओं को प्रणाम करें, अपने पित्रों का आशिरवाद लें और पित्रों को हरदय से नमस्कार करें सभी देवी देवताओं को जब आप प्रणाम करते हैं अपने मन की कामना भी वहाँ पर कहे की है पित्री देवता है भगवान श्री हरी विश्नु या फिर है हनुमान जी सभी देवी देवताओं का स्मरण करते हुए आपके मन में जो भी परेशानी हो जो भी आपकी इच्छा हो जरूर पीपल व्रिक्ष को कहनी चाहिए बहुत जल्दी पीपल व्रिक्ष के नीचे कहीं गई कामना पूर्ण हो जाती है और परेशानी कोई भी हो बहुत जल्दी उसका निवारण हमें मिल जाता है तो आपको करना क्या है सबको प्रणाम करने के बाद आप जो लाल कपड़ा लेकर गए हैं उस लाल कपड़े में पीपल की जड़ से चुटकी भर मिट्टी यानि की एक चुटकी मट्टी निकाल लीजिए मतलब थोड़ी सी मिट्टी आपको चाहिए आप उसे लाल कपड़े में रखकर लपेट उस कपड़े को बांध दीजिए और फिर सभी देवी देवताओं को प्रणाम करते हुए अपने मन की कामनामन में रखकर भगवान श्री हरी विश्नु सहित सभी देवी देवताओं से कहने के बाद ये मिट्टी लेकर आपको अपने घर आजाना है घर में ये मिट्टी आप अपने धन रखने के स्थान पर रख दीजिए जहाँ पर भी आप धन रखते हैं या आपके पास तिजोरी है तो तिजोरी में रख दीजिए व्यापार में यदी आपको नुकसान हो रहा है व्यापार के लिए कर रहे है तो आप ये जो मिट्टी है अपने व्यापार के गल्ले में रख दीजिए किसी भी धन रखने के स्थान पर आपको ये मिट्टी रखनी है, बहुत ही जल्दी आपके जीवन में यदि धन की परेशानी है, तो उससे आपको छुटकारा मिल जाता है, और जब धन धर में आता है, आप पर्मा लक्ष्मी की कृपा हो जाती है, तो आपस में प्रेम व्यव गर में सद्धावना आती है। अगला जो आपका प्रश्ण है कि इस मिट्टी को हमें कब तक रखना चाहिए तो हमेशा रखें अपने घर में क्योंकि यह देव व्रिक्ष के नीचे की मिट्टी है। तो वहां से भी थोड़ी सी मिट्टी लाकर हमें अपने घर में रखनी चाहिए तो यह देव व्रिक्ष है। पीपल व्रिक्ष है। उसके नीचे की मिट्टी है। हमेशा आप अपने घर में रखे, अपने धन रखने के स्थान पर रखे। कभी भी आपको धन संबंधी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगला जो आपका प्रश्न होगा, इससे संबंधित की क्या स्त्रिया इस उपाय को कर सकती है। जी हाँ कोई भी इस उपाय को कर सकता है। स्त्री हो पुरुष हो, कोई भी इस उपाय को श्रद्धा से करें। यदि स्त्रिया इस उपाय को कर रही है तो सिर्फ आपको यह ध्यान रखना है कि आप पीरियड की अवस्था में इस उपाय को ना करें। जब आप शुद्ध हो तब आप इस उपाय को करें और जब आप यह उपाय करें। आपको एक ही बात का ध्यान रखना है कि आप जब वह मिट्टी उठा रहे हो, पीपल व्रिक्ष के नीचे से तो आपको कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं चुपके से आपको मिट्टी उठानी है, यदि आसपास लोग होते भी हैं, तब इतनी सावधानी से आप मिट्टी उठाय की कोई आपक रोके नहीं टोके नहीं, बस यदि आप इस तरह से इस उपाय को कर लेते हैं, तो यकीन मानिये बहुत ही चमतकारी लाब होता है। उम्मीद करते हैं, आज की विडियो आपको पसंद आई होगी।